आज हम यहां आए है हजरत मुहम्मद अश्वाख हुसाइन चिश्ति ताजिर रह्मत दादे मोती जिरा मोती जिरा पहाड़ी पर यह एक दरगा है नापुर से अमरावती जाने वले हाइवे पर राज कमल धाबा है उसके जस्त अपोसिट साइड में हाइवे से थोड़े से ही ऊपर यह दरगा है आज हम यहां इहां पर आनी की कई दिन से मैं आने के बारे में पर आज पहली बार यहां दिन के वक्त से यहां से गुजर रहा हूं और सूचा कि शायद यहां जाया जा सकता है तो लेट सी रोड से बस एक सव देड़ सो मीटर ही होगा बमुश्किल वहां तक कार से आया हुमें और बस वहां गाड़ी पार्क की है आप राजकमल डाबे पर भी गाड़ी पार्क कर सकते हैं और वहां से वही जादा बैतर रहेगा क्योंकि यह जो गाड़ी मैं सो मिटर उपर लेकर आया है यह काफी पत्रीला रस्ता है और इस रस्ते पर गाड़ी चड़ाने से अच्छा है कि आप नीचे ही गाड़ी रखे वहां से बस पाच मिनिट पैदल की दूरी पर ही यह जगा होगी यहां से थोड़ी चड़ाई है देखते आगे क्या है मोती जीरा इस पहाड़ी का नाम है शायद जो कि यहां लिखा था इस चड़ाई पर सामने की तरह एक गेट दिखाई दे रहा है पीछे यह फूपसूरत से जगा थोड़ी घास जो है अब सुख रही है क्योंकि बरसात का मौसम निकल गया है सरद्या शुरू होने वाली है यह साग के पेड़ है टीक वूड जो कि अभी डेसिडियोस प्लैंट है और इसके पज़ड़ भी शुरू होने वाली है यह जो है उसके उसकी बगल में यह पालाश का पेड़ा जिसके फूल बाद में होगेंगी अधिक बस जारे दरगा दिखें अधि एक बहिया मेले रास्ते में पूछ रही इधर कहां बढ़के है यह केट है हुआ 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 है चोटा सा एक जगा शायद वहां बनाई है बहने के लिए अक्सर कोई होता नहीं है यह पर यह कोई तेमपल और ताबूत के बीच में कुछ बना दिया है यहां से उपर यह स्टेर्स जारी हैं कहां जारी हमको पता नहीं हम देखेंगे शायद अगर वहां तक जा सके कुछ पूछा जाए और हमारे लिए तो यही बैतर है कि कोई है नहीं क्योंकि हम तो लोगों से शर्माने वाले लोगों में हैं जितने कम लोग हो उतने हमारे लिए बैतर सो यहां पे खादी में दरगा जराब महमद दफसर हुसैन का नाम लिखा हुआ है यह यह जिल्ला परिशद नाकपूर ने बनाया हुआ है ग्राम पंचा पांजरा काटे के अंदर यह जगा शायद आती है यह यह बनाते भी है और हम अंदर नहीं जाएंगे शायद यहीं से कि यही से कुछ कर लेंगे दर्शन हाँ यहां पी गूला बोक्यों रित्र की खुश्बू आ रही है लेट सी हाँ यह जगा अब आगे चलके हम उन पा उन स्टेप्स पर जाने की कोशिश करते हैं कि क्या है